ओम शांति, 12 अप्रिल 2023 के इश्वरिय महावाक्य हैं, आज के साकार मुरली के सायर में ज्ञान सागर बेहद के बाप ने कहा, मीठे बच्चे, ज्यान अम्रित है और योग अगनी हैं, ज्यान और योग से तुम्हारे सब दुख दर्द दूर हो जाएंगे, ज्ञान किस तरह से अम्रित है और योग किस तरह से अगनी हैं, इस पर थोड़ा समझेंगे, बाबा केते हैं कि ज्यान जो मेरे द्वारा तुम आत्माओं को मिलता है फिर उन आत्माओं पर जमी विकारों की जो धूल है वो इस ज्यान से ही निकल सकती है और बाबा ने कहा योग अगनी जिससे तुम्हारे पाप विकर्म विनाश होते हैं तो पर्मात्मा की याद योग अगनी अर्थात पर्मात्मा की योग अगनी में हमारे जन्म जन्मांतर के पाप विकर्म विनाश होते हैं हमारे गर्म श्रेष्ट बनते हैं और हमने जो किया उसका भी चुकता और जो अभी हुआ उसका भी चुकता और आने वाले फ्यूचर के लिए सतियोग के लिए एक अच्छा करना तो इस तरह से बाबा ने आज कहा मेठी बच्ची ज्यान अम्रित है और योग अगनी है ज्यान और योग से तुम्हारे सब दुख दुर दूर हो चाएंगे प्रश्न है कौन सा रस ज्यान से प्राप्त होता है भक्ती से नहीं उत्तर में बाबा ने कहा जीवन मुक्ती का रस भक्ती से किसी को भी जीवन मुक्ती का रस नहीं मिल सकता बाप जबाते हैं तो बच्चों को जो direction देते वही ज्यान है उसी पर चलने से स्वर्ग की राजाई मिल जाती है गीत है भोले नात सी निराला, ओ शान्ती, बच्चों का भोला बाबा बच्चों प्रती समझा रहे हैं, इसको कहा जाता है शीव भोला बाबा, हमेशा शीव को बाबा कहा जाता है, कोई चित्र देखे वाना देखे, पर इन्तु याद करते हैं शीव भोले नात, शीव भोला नहीं कहेंगे। भोलाक्षर कहने से मनशियों की बुद्धी में निराकार शिवाबा का चित्र आता है। अब तुम बच्चे प्रैक्टिकल में जानते हो अब भोलानाथ बाबा कहने से भक्तिमार्ग वालों का कोई मुख मीठा नहीं होता है। अब गुणों को जब तक आप इस देह के भान में आकर जो दुनियादारी को अपना समझ बैठे हैं और जो दुख के कारण हैं और जो कड़वाहट हम मुख से निकालते हैं क्रोध की, काम की या जो भी विकारी रूपी हम ये भूतों से अपने आपको भरपूर रखा है तब जब तक आप मीठा नहीं बन सकते जब तक आपको पता ना हो आप कितनी भी महिमा कर लें बाबा के ते महिमा करते रहें मुख मीठा नहीं होगा क्योंकि आत्मा के विकार जब तक आपके अंदर से नहीं जाएंगे तब तक आप मीठे बन ही नहीं सकते अभी तुम बच्च शीवाबा को याद करते हो, शीवोलानाथ बाबा कहने से मुखो मीठा हो जाता है, नीराकार शीवाबा है ना, तो शीवाबा हमको पढ़ा कर स्वर्क का मालिक बनाती है, बाबा कहने से बच्चों को प्रोपर्टी भी जरूर याद पढ़ती है, तुम बच्चे जानते हो, व मनुष्य श्रष्टी रूपी जाड का भी वह एक बीज है, अब निम्बू का जाड उगाना है, और उसमें निम्बू चाहिए आपको, तो फिर आपको निम्बू का ही डालना पड़ेगा, ऐसे नहीं कि आपको निम्बू चाहिए और अमरूद का बीज डाल दोगे, है न, आ आपको अमरूद चाहिए, तो अमरूद का डालना होगा, आम चाहिए, तो आम का डालना होगा, तो ऐसे ही बाबा केते जाड का एक ही बीज होता है, तो ये मनुष्य श्रष्टी रूपी जाड का भी वह बीज है, जिससे फिर मनुष्य श्रष्टी रची जाती है, क्योंकि बाप हो गया न, बाकि सब हुए उनके बच्चे, भक्तों का भगवान बाप एक है, भक्त याद करते हैं भगवान को परद्द पूरा जानते नहीं है, यह भी ड्रामा में डूंध है, बच्चों को इस ग्यान और योग बल से सदा सुखी बनाए, मैं छिप जाता हूँ, ग्य पान सागर भी एक ही है, जैसे वह पानी का सागर भी एक ही है, उनको बाटा गया है, यह इंडिया का सागर है, बाबा कहते हैं यह फलाने का सागर, कहते हैं यह इंडिया में सागर यह है, वो है न, तो इस तरह बाबा कहते हैं वास्तों में सागर एक ही है, सत्योग में इस स सागर को बाट नहीं सकते, एक ही सागर रहता है, जिसके तुम मालिक बनते हो, वहाँ इतने खंड थोड़े ही रहते हैं, अभी तो चांद सूरत को भी बाट दिया है, कैसे बाट दिया है, एक अमेरिका बसा दिया, एक दूसरा योरोप बसा दिया, ऐसी तरह से अलग-अलग क पंटरी, एक जपान है, एक चाइना है, ये सब तो बापा कहते हैं, बाइ प्लोट जो हुआ है, तो वो बाइ प्लोट वापस भी आएंगे, जो चका चूंद हमें सौ वर्षों की दिख रही है, वो चका चूंद इन सौ वर्षों में ही लोटनी होगे, वापस जिसका जहां लोटाना होगा जब इंडिया में दिन होता तो अमरिका में राथ होती और जब अमरिका में राथ होती तो इंडिया में दिन होता तो बढ़ गया ना चांद सूरत तुकड़े करते हैं उसके भी बाबा कहते हैं उस समय सागर को बांट नहीं सकते एक ही सागर रहता है जिसके तुम वालिक बनने वाले हूँ, वहाँ इतने खंड थोड़े ही रहते हैं, एक बाप की एक राजधानी रहती है, इसी भारत वर्क पर World Almighty Authority का एक ही राज्य था, देवी देवताओं के राज्य को भगवान भगवती का राज्य भी कहते हैं, विलायत वाले God Goddess कहते हैं, पर अंत तुम जानते नहीं हैं कि वह कब राज्य करते थे, कैसे राज्य पाया, ज्ञान सागर एक बाप है, वही ज्ञान से सबकी सद्गती करते हैं, अब तुम बच्चे जानते हो, हमारे सामने ज्ञान सागर बैठाए उनसे ज्ञान गंगाय निकल सारे विश्व को सदगती देती है इसको ज्ञान अमरित भी कहते हैं अमरित शब्द से ही फिर पुचारी लोग चेरंधो कर यह है वो अमरित बनाए पीते है देखो बाबा ने कितनी प्यारी बात है मुरली में कितना गोहार आज बाबा ने समझाया है मैं repeat करूंगी बाबा कहते हैं कि अमरित शब्द से ही फिर पुचारी लोग चरंधो कर वोय अमरित बनाए पीते हैं वास्तों मैं उसको अमरित नहीं कहा चाता आजकल दवाईयों का भी नाम अमरित रखा है जिससे सब दुखदूर होते हैं वो भी बात नहीं हैं यह तो बाप बैठ बच्चों को योग सिखाते हैं योग को अमरित नहीं कहा जाता योग अगनी से तुम्हारी सब बिमारियां 21 जन्मों के लिए दूर होंगी क्योंकि जब हम बाबा की याद में रहते हैं तो बाप समान आप समान बनने की जो हम योग से अपने अंदर में भरमात्मा के गुण भरते हैं जो हमारी आत्मा के सत गुण हैं वो सत गुण हमारे में आने शुरू हो जाते हैं तो हमको उन गुणों के कारण फिर हम जब देवत्व धारन करते हैं, फिर प्राक्टिकल में हम उस संसार में जाकर के सुख की दुनिया में रहते हैं, तो 21 जन्मों के लिए, वहां कोई बिमारी, किसी तरह की आकाले मृत्यू या कोई भी धन से, कोई आप्राप्ती नहीं है वहां, तो सिर्फ बाबा कहते ह योग अगनी से तुम्हारी क्या होंगी, सब बिमारियां 21 जन्मों के लिए दूर होंगी, तो इस जन्म की नहीं, इसमें तो अंत तक भोगते रहेंगे, यह है योग की बात, बाप कहते हैं, योग लगाओ तो तुम्हारी सब बिमारियां नष्ट होंगी, फिर कब बिमार ह होंगे ही नहीं यह कोई समय नहीं कह रहें बाबा आगे future के लिए बाबा कहे रहे हैं जहाँ तुम्हारे को transfer करेंगे तो तुम पुर्शार्त करते हो बाप से हैल्थ, वेल्थ लेने लिए, वहाँ कोई बिमारी होती ही नहीं, मैं तुमको वो ऐसे कर्म सिखलाता हूँ, जो कभी बेमारी होगी ही नहीं, कहते हैं व्यास भगवान ने शास्त्र बनाए, परंतु यह तो सब ड्रामा में नूंध है, नाम पड़ गया है व्यास का, यह है बना बनाया ड्रामा, जो भी तुमने देखा वह सब ड्रामा में नूंध है, अन सतो प्रधान से तमो प्रधान में जरूर आना है, इस कर्म शेत्र से बाहर कोई जा नहीं सकता, तुम जानते हो हम सो सतो प्रधान थे, अब हम सो सतो प्रधान से तमो प्रधान बने हैं, ड्रामा अनुसार बनना ही है, भक्ति मार्ग में रात शुरू हो, अंधियारा हो जात जात को भी पहले सतो प्रधान भी सतो रचो तमू कहा जाता है। धीरे-धीरे कला कमती होते होते घोर अंधियारा हो जाता है। देखा ना आपने चंत्र में जब फुल मून होता है तो पूर्णी मासी कहते हैं। जब चांद कटते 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 फिर मावस्या थक पहुचता है तो एकदम घोर अधियारा हो जाता है। तो ऐसे ही बाबा कहते हैं धीरे-धीरे ये बाबा हमें बेहद का बता रहे और वो हम जो जानते हैं वो हद का जानते हैं। बाबा केते हैं, फिर धीर धीर क्या होता है, अभी श्रिष्टी पर बेहत का ग्रहण है, कलाएं धीर धीर कम होती है, बाबा केते हैं, जब तुम सतो प्रधान, सतो प्रधान होते हो, हमारा जो अनादी स्वरूप है, वो कैसा है? तो फिर सतो में आते हैं, सतो प्रधान दुनिया में, तो वहां हमारा शुरुआत हो जाती है, कला उधर कम नहीं होती है, लेकिन वहां से हमारा पाट शुरू होता है, तो धीरे धीरे उतरना शुरू हो जाते हैं, फिर हमारा आता है, त्रेता में थोड़ा और कमती हो जाते है तो हम 16 से फिर 14 में आजाते न तो फिर चंद्रवंशी में आजाते हैं सूरीवंशी से, है ना? आच्छे तो बाबा के इस तरह से क्या होता है? धीरे धीरे अंधियारा होता है? आभी इस च्छलक्श्टी पर धीरे बेहद का ग्रहन है एकदम घोर अंधियारा है, इस चंद्रमा की बात नहीं, यह सारे विश्व की बात है, बाबा कहते कोई चांद सूरज की बाते नहीं है, यह सारे विश्व की बाते हैं, रावड का ग्रहन लगा हुआ है, द्वापर से लेकर सारे विश्व को ग्रहन लगना शुरू होता है, थोड़ा थोड़ा लगता जाता है, बच्चे सोवर्ष लगता है, जबकि अंत में भारत बिल्कुल ही काला हो जाता है, अभी है बिल्कुल घोर अंधियारा. घोर सोजरा अर्थात दिन बनाने वाला है बाप, पतित को पावन बनाने वाला है बाप, माया रावड फिर रात घोर अंधियारा बनाती है, भक्ती करते भगवान को याद करते ही आते हैं, भगवान भगवान को तो याद नहीं करेंगे, सर्व ब्यापी के ग्यान वालों को स समझाना चाहिए God Father is one वह है मनुष्य श्रिष्टी का बीज रूप पाकी सब है रचना तो बाबा के ते रचना की ऐसी महमा कभी हो नहीं सकती बीज की ही होती है बीज से ही जार निकलता है तो बीज में ही गुण होते हैं कि वो कितने फल देगा और बीज का राज भी बीज को ही पता होगा आप जब किसी भी ब्रक्ष को तयार करने के लिए फल को प्राप्त करने के लिए बीज डालते हैं तो आपको नहीं पता होता है कि हम कितना बड़ा बीज कितना चोटा बीज डालेंगे उससे कितना बड़ा जार होगा कितने टाल टालिया निकलेंगे कितने पत पूटा सा तना जैसा निकलता है फिर दो पत्ते निकलेंगे फिर और और निकलेंगे फिर तना भी बड़ा होता जाता है ऐसे ही बाबा कहते हैं कि मैं जो हूं भी जो हूं तो रचना रचता को जान ही नहीं सकती अगर कोई आत्मा सो परमात्मा कहे तो उनकी महिमा गाई नही सागर है कोई भी मनुश्य की यह महिमा हो नहीं सकती ज्ञान से जीवन मुक्ती का रस एक सेकंड में आ चाता है भगवान वाच गीता में है न यग तप तीर्था दिकर ना बेद शास्तर पढ़ ना यह से भक्ति मार गये इनसे कोई भी मेरे पास नहीं आ सकता है पिछाडी में सब को पाट बजाने आना है गौड फादर इसपन वही करन करावन हार है इसलिए ब्रह्मा से सत्य युगी आदी सनातिन देवी देवता धर्म की स्थापना कराते हैं आकर के करते नहीं हैं कराते हैं ध्यान रखना है करन करावन हार और कर रहे हैं जो उनसे करा रहे हैं तो यह बाबा कहते हैं कि अभी मैं कौन सी युग की कौन सी सनाटन देवी देवता धर्म की मैं स्थापना करा रहा हूं तो मनुष्य को करन करावन हर नहीं कहेंगे ंग गौड को ही К्रिएटर द्ऽा रहेटर कहा जाता है बच्चों को डाइरेक्शन देपशन दे के बीच में रहती है मुख से बोलती है परंपिता प्रमात्मा भी जब आये तब तो मुख से ज्ञान सुनाई कहते हैं मैं इस रत में रथी हो बैठा हूं ब्रह्मा रथ लिया है तो तुमको सहज राजियोग सिखलाता हूं अब हमें तो भक्ति में बताया गया कि शिव बैठे अरे भग्वान तो भग्वान आपको यदि कोई बैल पर या कोई स्कूटर पर 24 घंटे बिठा दे आप को उत方面 कि ना दे 24 घंटे संपभ धेगा को ऐसे वी कल पर कि साइकल गाड़ी स्कूटर बैठ जाएंगि नहीं बैठ सकते तो भगवान को कैसे बिठा दिया लेकिन वो उंच देंच बैठता है लेकिन कैलाष पर्वतों पर नहीं बैठता है, वो तो बैठता है सर्वोच स्थान पर परम दहाम में जहां कोई भी विकार नहीं होते, तो वो ज्ञान सागर आता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि कोई गंगा बहती है, तो किसी के बालों में गंगा समा जाएगी, वो गंगा जो निकलती है, वो पहाडों से निकलता हुआ पानी है, वो तत्व है, जिस तत्व का हम बहुत अधिक अपने जीवन में इस्तेमाल करते हैं, उससे किसी की आत्मा पतित से पावन बन नहीं सकती, पतित पावनी पानी को कहा नहीं जा सकता, पतित पावन बाप को पतित पावनी जो गंगा ज्यान सागर देते हैं, ब्रह्मा पुत्रा के मुख से निकलती है और फिर और और नदियां बहाई गई हैं, तो ये प्रक्टिकल में हमें बुद्धी से यज्ञान समझने की बाते हैं बाबा कहते हैं इस तरह से परमात्मा आती है जब आये तब तो मुख से ज्ञान सुनाए कहते हैं मैं इस रत में बैठा हूँ तुमको सहज राजियोग सिखलाता हूँ तुम राजरिशी हो ऐसा कोई मनुष्य नहीं जो कहेगी हे लाडली बच्चे तुम राजरिशी हो सिवाय बाप के कोई की ताकत नहीं बात करने की बाप ही कहते हैं हे बच्चे इनकी आत्मा भी सुनती है इनको भी कहते हैं हे बच्चे तुम राजरिशी हो, तुमको जाजाई के लिए हमें शिक्षा देनी हैं, पांच हजार वर्ष पहले मैंने तुमको शिक्षा दी थी, हर पांच हजार वर्ष बाद हम शिक्षा देने आते हैं, ऐसे कोई साधु संतादी कहना सके, बाप ही समझाते हैं, उनको खिबईया भी कह बरोबर तुमको विश्य सागर से निकाल शीर सागर में ले जाते हैं तुम बड़े आराम से बैठे रहेंगे अब तुम जानते हो बाप कहते हैं मैं ब्रह्मातन में प्रवेश करता हूं फिर यह ब्रह्मा सरस्वती विष्णु का रोप बनते हैं तब विष्णुपुरी के मालिक बनते हो ना यह हैं गुप्त बाते हैं तुम बच्ची ही जानो और ना जाने कोई पहले पहले जब कोई आते हैं तो उनको समझाना चाहिए Godfather is one तो सरूर बाकी इतने सब उनके बच्चे ठहरे परमपिता परमात्मा एक ही है वह है मनुष्य श्रिष्टी का बेजरो सभी भक्तों का भगवान सबको सुख देते हैं यहां कलियोग में तो बहुत दुखी है मनुष्य तराही तराही करते रहते हैं सत्योग में दुख की बात नहीं यहां तो सारी दुनिया में धेल भक्त है यह मंदिर मस्जिदादी सब भक्ती मार्ग की समगरी है सत्योग में यह होते नहीं वह है भक्ती कल्ट यह है ग्यान कल्ट जब रात शुरू होती है तो पहले-पहले सोमनाथ का मंदिर बनाते हैं, तो दोमारे पास जब कोई आते हैं, तो पहले-पहले उन्हें समझाओ कि Godfather is one, और सोमनाथ का मंदिर पहले-पहले भाक्ति शुरू होती है, भाक्ति रूप, मतलब बाबा ने रात कहा न, क्योंकि दुख की शुरू आद वहां से हो जाती है, तो क्यों बनाया जाता है? क्योंकि यह भासना रहती है, क्यान तो रहता नहीं है, लेकिन जो सत्योगी राज्ये की स्थापना इश्वर कराते हैं, जो सुख की दुनिया की स्थापना इश्वर कराते हैं, वो भासना रहती है, कि बाबा कहते हैं, सबसे पहले मेरी ही पूजन शुरू होती है फिर दीरे दीरे अब तो देखो तो गिन भी नहीं सकते हो इतनी पूजाएं, इतने पाठ इतने ना जाने क्या-क्या ठट करम दुनिया भर के हैं तो इस तरह से बाबा कहते हैं सोमनात का मंदिर बनाते हो तो तुम समझाओ कि Godfather is one भारत में ही गाते हैं, तुम मात पिता हम बालक दे रहे यह है Mother, Father, Country जगत अंबा, जगत पिता दोनों हैं देलवाडा मंदिर भी अक्यूरेट बना हुआ है लक्षमी नारायन का चित्र मंदिरों में एक्यूरेट बना हुआ है लेकिन ओरिजनल चित्र तो निकालना सके बाबा कहते हैं वो तो सब मैंने बन वाये हैं लेकिन ओरिजनल चित्र तो कोई निकालना सके कोई एक्टर का ही चित्र ले फिर बनाते हैं तो उन्होंने तो राज्य किया सत्ययोग में, मनुश्य कहते भी हैं सत्ययोग में लक्षमी नारायन का राज्य था, लक्षमी नारायन के बच्पन के कोई हिस्ट्री है नहीं, राधे कृष्ण की है, अब जाने तो पता चले न, तो श्री कृष्ण जन्माष्टमी मनाते हैं, फिर नाराइन अश्रमी कहा गई श्री कृष्ण को फिर द्वापर में ले गए हैं रादे कृष्ण तो प्रेस प्रेसेस हैं दोनों अपनी अपनी राजधानी में रहते जरूर स्वयमबर भी स्वयमबर हुआ होगा है ना तब राजगद्धी पर रादे कृश्noxन का राजी तो है नहीं सूरीवंशी और चंदरवंशी घर आना है चंदरवंशी में तो सूरीवंशी कृष् Immer श्री कृश्ञर आना सके देखो बाबा कितना समझाते बड़े मूंझ गए हैं तो पहले-पहले समझाना है गाड़ फादर किया है on पिता क्या करते हैं, विवाह के लिए दूसरे घर से अडॉप्ट करते हैं न स्री को, फिर बच्चे पैदा होते हैं, तो वो हद का है बाबा कहते हैं, स्री को अडॉप्ट किया, जन्म नहीं दिया, वे हद का बाब भी कहते हैं, मैं इनमें प्रवेश कर अडॉप्ट करता हू तो प्रम्हा मा, परेते परे रहने वाला पार ब्रम्ह परमेश्वर, जब इस लेख राज के तन में अवतरन लेते, तो फिर इनका नाम प्रम्हा पड़ता, क्योंकि उन्हों ने इनके तन का आधार लिया, तो इनका नाम बदली होकर ब्रम्हा पड़ा. मा क्योंकि उस इश्वर ने इसको अडॉप्ट कर, इस स्त्री को, क्योंकि आप ऐसे भी समझ सकते हैं, एक परिवार में यदि एक छोटे बच्चे को छोड़ कर उसका पूरा परिवार चला जाता है और उस परिवार में सिर्फ उसका एक भाई रह जाता है, तो वो भाई मा का, बहन का, पिता का, सब का फर्च करता है और उसकी पालना भी करता है, तो एक भाई यदि मा, बाब, सब कुछ बन सकता है, तो वो इश्वर इस प्रम्हा स्त्री को अडॉप्ट करके प्रम्हा मा क्यों नहीं कह सकते, तो मुख वंशावली ब्राम्हन, इतने सारे ब्राम्हन हैं, कोई शेर से नहीं निकलते शेर के मुख से, फिर भागती में तो शेर के मुख से दिखाए, तो बाबा केते हैं, स्त्री को अडॉप्ट किया, जनम नहीं दिया, बेहद का बाप भी कहते हैं, मैं इनमें प्रवि जो हमारी होती है, उसको पैदा नहीं करते हैं, वो अडॉप्ट की जाती है, दूसरे परिवार से लेकर आते हैं, तो यही बात बाबा के रहें, कि मैंने भी इनको अडॉप्ट किया, फिर इनमें प्रविश किया, और मैंने फिर तुमको रच्चा, तो इसमें, या कि इसको भी पत्य नहीं है, ऐसे नहीं कि प्रलय हो जाती है, फिर सागर में पत्य पर आते हैं, अब कहते न भक्ति में कि श्रिक क्रिष्ण ने जो दो पत्य हुए, उनमें फिर नाभी से निकले, तो यह तो असम्भाव है, कैसे निकलेंगे भला, तो बाबा कहते हैं, बेहत का निश्रश्टी कैसे रची है, किसको भी पता नहीं, जो आता है मन में कह देते हैं, ऐसे नहीं की प्रलय हो जाती है, फिर साकर में पत्ते पर आते हैं, अगर ऐसा है, तो अकेला श्री कृष्ण के सिस्रश्टी रचीगा, फिर तो दो चाहिए, फीमेल भी चाहिए, परन्तु ऐसी कोई बात है नहीं, बाब कहते हैं, मैं एडॉप्ट करता हूँ, तुम सब कहते हो बाबा, हम आपकी मुख वनशावली हैं, मैं इस मुख का अधार लेता हूँ, कहता हूँ ही बच्चे, तुम भी कहते हो हेशी बाबा हम आपकी बच्चे थे, फिर बने हैं, बाब कहते हैं, तुम बच्चों के लिए मैंने बैकॉंट की सौकात लाई है, तुम यहाँ बैठे हो, स्वर्ग का मालिक बनने लिए, यह राज योग है, राजाई स्थापन हो रही है, और प्रेसक्टर ऐसे नहीं कहेंगे, कि मैं क् राजाई स्थापन करता हूं, नहीं, तुम नहीं दुनिया में राजाई लेने लिए, शिक्षा पा रहे हैं हो, यह वंडर है ना, गौड़ फादर है स्वर्ग का रचेता, तो जरूर उनसे हमको स्वर्ग की राजाई पाने का हाक है ना, सत्योग में राजाई थी, मनुष शिश्रिष्टी कैसी क्रियेट करते हैं, अभी तुम जानते हो, भगवान बाच, यह है है हमारे मुखवणशावली, बाकी सभी है रावण की कुखवणशावली, वह ब्राम्हन कुखवणशावली, तुम ब्राम्हन मुखवणशावली हो, तुम समझा सकते हो ब्रम्हा की अुलाद जरूर ब्राम्हन ठहरे ना, ब्रम्हा है प्रच्य पिता ब्रम्हा, तो उनकी संतान भी ब्राम्हन ठहरे, ब्राम्हन के बच्चे ब्राम्हन होते हैं ना, तुम हो ब्रम्हा की सची अुलाद ब्राम्हन, ब्राम्हन है सबसे उँच, ब्राम्हनों की चोट, उनको चो करको वस दिखा दिया है जबकि उपर में जिसकी द्वारा वो बने जिसकी रचना वो है, उसको उडआ दिया है, तो सुप्रिम शूल गाड फादर को उडआ दिया है वैसे उच ते एँच प्रामीन ब्राम्हनों को भी छोटी से उड़ा धिया है। विराट रूप में ब्राम्हनों को नहीं दिखाते हैं, सिर्फ कहते हैं देवता, शत्रिय, वैशी, शूत्र। बाबा निर्वान धाम शांती धाम में अपना आराम पे निकल जाते हैं, मैंने क्या किया, कैसे श्रिष्टी रची है, कोई नहीं जानते क्योंकि मैं तो तुमको सब कुछ दे करके मैं तो छिप जाता हूँ, अब छिप गया तो मुझे ढूंडे कौन, तब ढूंडो, तब प परक के मालेक थे, फिर 84 जन्म लेते लेते, अब वह शूद्र वर्ण में आहें, फिर उनको ब्रामन बनाते हैं, वर्ण भी है न, विराट रूप का चित्र भी है, ब्रामनों की चोटी के आगे शिप भी जरूर देना है, जैसे त्रमूरती पर शिप दिखाते हैं, वैसे ब बाबा केते हैं, पहले-पहले तो कोई-कोभी अल्फ ही समचाना है, वह बाप इस ब्रम्हा द्वारा श्रश्टी रचते हैं, तो सब भाई बहन हो जाते हैं, शीव की संतान तो सब आतमाएं, फिर मनुष श्रश्टी रची जाती हैं, तो पहले-पहले ब्रम्हा, सरस्वती ब्राम्हन फिर दैपता शत्री बनते हैं, ऐसी यह मनुशिष्ष्ष्टी का जाड़ व्रधी को पाता है, उसी बाप को सब भूले हुए हैं, देखो बाप दादा कितना क्लियार कर समझाते हैं, बच्चों को भी सीखना है, आच्छा मीठी मीठी सीखी लाधे बच्चों प्र धारना के लिए मुख्य सार, पहला बाबा ने कहा हम राज रिशी हैं, सुपईम भगवान हमें राज योग सिखाकर राजाई का वर्सा देते हैं, इस नशे में रहना है, दूसरा योग अगनी के विकर्मों को दगद कर सब बिमारियों से सदा के लिए मुक्त होना है, इस जन्म के कर्मभोग को याद में रह चुक्तू करना है, वर्दान है बाब का, पवित्रता की विशीष धारना द्वारा अतिंद्रिय सुख कानुभव करने वाले ब्रह्मपचारी भव, ब्राम्हण जीवन की विशीष धारना पवित्रता है, यही निरंतर अतिंद्रिय अर्थात ब्रम्हा बाप के आचरण पर हर कदम चलने वाले संकल्प बोल और कर्म रूपी कदम ब्रम्हा बाप के कदम उपर कदम हो ऐसे जो ब्रम्हचारी हैं उनका चेहरा और चलन सदाही अंतर मुखी और अतेंद्रिय सुख की अनुपूति कराएगा स्लोगन है सेवा में तरकाल दर्शी का सेंस और रोहानियत का सेंस भरने वाले ही सर्विसेबुल हैं सेवा में तरकाल दर्शी का सेंस और रोहानियत का सेंस भरने वाले ही क्या हैं सर्विसेबुल हैं कभे भी आप चुब रोहाने सेवा करते हैं, परमात्मा का यह ज्ञान देते हैं, तो आप नहीं देते हैं। परमात्मा ने आपको निमित्द चुना है, सेवाधारी बनाया है, बना संसार में इतने धन, दौलत वाले मनुश्यात्माएं हैं, कि सिर्फ ये वस्त्र पहन कर सेवा करना होता, तो आज सिल्वर का एक कपड़ा, चांदी का एक सारी बना करके, इतना पैसा लोगों के पास में, कि वो कुछ भी अच्छी से अच्छा पहन करके सेवा कर सकते हैं, लेकिन बाबा सिर्फ इस शरीर के बारे में नहीं कहते हैं, ब तुम बच्छे मेरे हो, तो तुम आत्मा हो, और तुम आत्मा में मेरा ग्रहन जो धारना हुई है ग्यान की, तो वो धारना तुम्हारे आत्मा में हुई, अब यही जो आत्मा की धारना हुई है, तो उसको आपको रूहानियत में रहे गर, और आत्मा तरकाल दर्शियर था साथ आत्मा निश्ट्रेकर फिर यह घ्यान मेह आठाक तुछ को तुम्हारी द्वारा उन आत्माँ तक पहुचणा है लाए कि शरीर सुनती है आत्म करमेंद्रियों के द्वारा सुनती है और शान्ति शुक्रिया europ Dowसुक्रिया uniform है झाल झाल